नमस्कार, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. कुंभ राशि में जन्म लेने के कारण शनिदेव का पूरा प्रभाव आपको प्राप्त होता है और आपके जीवन में एक ठहराव तथा संतुलन भी होता है। आप हर निर्णय को सोच समझ कर लेते हैं, इसलिए आपको जल्दी जल्दी मन बदलना अच्छा नहीं लगता, जिससे आपको कई बार तरक्की थोड़ी धीरे मिलती है लेकिन पक्की मिलती है, यानी यहाँ से आप डिगते नहीं हैं। और अगर हम बात करें सात, आठ, नौ, दस मार्च की, तो राहु का प्रभाव सात मार्च से बदलेगा और आपके पंचम भाव में राहु की उपस्थिति आपको आगे बढ़ने की जो आपकी एक ललक है उसको और तेज बनाएगी और आपकी बुद्धि में भी तीव्रता देगी। हालांकि इसका विपरीत प्रभाव यह पड़ेगा कि आप थोड़े से आलसी हो सकते हैं। और चंद्रदेव का मुख्य रूप से आपके लिए प्रथम और द्वितीय भाव, तृतीय भाव में गोचर। इस दौरान बुध देव अपनी नीच राशि में मीन में बकरी हो जाएंगे और इसके परिणाम स्वरूप कुंभ राशि वालों को इस समय आपके खर्चों में थोड़ी सी वृद्धि होगी, लेकिन इनकम भी बढ़ता चला जाएगा। आर्थिक चुनौतियों से लड़ने में आपकी सहायता करेगा। और ग्रहों के राशि परिवर्तन और स्थिति के अनुसार अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप अपने कार्य करने का जो एक जज्बा है उसमें वृद्धि के कारण आप सफलता प्राप्त करते जाएंगे और साथ ही साथ आपको ज़बरदस्त सफलता मिल रही है। स्वास्थ्य उत्तम रहेगी और पुरानी बीमारियों से भी छुटकारा मिलेगा। अगर आप किसी निवेश में योजना बना रहे हैं, इन्वेस्ट करने का पैसा शेयर मार्केट, म्यूचुअल फंड वगैरह में, तो यहाँ पर से अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। इस दौरान धन कमाने के अनेक अवसर भी आएंगे और जिन्हें अपनी सूझबूझ से आप अपने फ़ायदे का सौदा बना सकते हैं। ये चार दिन खास रहने वाला है। परिवार में संतोष रहेगा, आपके परिजन भी अच्छे समय का आनंद उठाएंगे, जिससे आपको मानसिक रूप से शांति भी प्राप्त होगी। लेकिन यदि आप विद्यार्थी हैं तो चंद्र की स्थिति बताती है कि आपको पढ़ाई में शॉर्टकट अपनाने से बचना होगा, क्योंकि इस दौरान राहु आपको ऐसी चीज़ों की ओर आकर्षित करेंगे, लेकिन यह स्थिति आपको परेशानी में डाल सकता है, इसलिए संभल के रहिएगा और मन लगाकर पढ़ाई कीजिए ताकि आपको अच्छे नंबर आए। हालांकि आपके इनकम बढ़ते दिख रहे हैं, कुछ यात्राएं कर सकते हैं जो लाभदायक रहेगा। किसी प्रकार के चुनौतियों का सामना करने के लिए आप हमेशा तैयार रहेंगे। आपका आत्मविश्वास ही आपको ऊंचाइयां देगा। अगर लव लाइफ की बात करें तो यह समय आपके लिए अच्छा है। शनि की दृष्टि बीच-बीच में आपकी परीक्षा लेगा, लेकिन आप अपने प्यार में ईमानदार हैं तो आपको अच्छे रिजल्ट भी देखने को मिलेंगे। आप ऐसे में एक दूसरे के साथ टाइम तो बिताएंगे ही, साथ ही खट्टे मीठे अनुभव एक दूसरे के साथ भी बांटेंगे और आपका जो संबंध है वो मधुर होगा। साथ ही वैवाहिक जीवन, सूर्यदेव की लग्न में उपस्थिति और सप्तम भाव का दृष्टि आपको थोड़ा सा घमंडी बना रहा है, इसलिए आप के ऊपर, खुद के ऊपर थोड़ा सा नियंत्रण रखिए और इस स्थिति से बच जाएंगे तो अच्छे दाम्पत्य जीवन को महसूस कर पाएंगे। आप जानेंगे कि वास्तव में ये वैवाहिक जीवन आपके लिए बहुत शुभ है और आपका जो साथी है वो आपको समझता है, लेकिन आपको थोड़ा सा झुक कर रहना होगा और उन सामने वाले के बात को भी समझने की कोशिश करना होगा।
संतान की ओर से थोड़ी सी चिंता दिखाई दे रही है, तो संतान पे ध्यान रखें। बाकी सारी स्थिति आपके हक में है, कहीं कोई परेशानी नहीं दिख रही है। तो कुंभ राशि वालों, आपके लिए ये चार दिन खास हैं, इस दिन का उपयोग जरूर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे। हर हर महादेव।